कॉंग्रेस पार्टी के राजसबा के सांसद इमरान प्रताप गडीजी हमाय साथ है सर आपने एक बहुत important मुद्दा जो है बार बार उठा रहे हैं अब आपने इसमें short duration का discussion भी मांगा कि यह जो अचानक heart attack से युवाओं की मृत्ती हो रही है क्या कुछ इसमें जो है बाते आपने उठाई हैं अंदर संसत के अंदर और क्या discussion क्यों मांग रहे हैं देखे सिर्फ discussion और special mention नहीं मैं चुकि health की standing committee का member हूँ तो मैं अब तक तीन बार committee की meeting में इस पर request कर चुका कि इस पर discussion होना चाहिए और इस पर committee बननी चाहिए लेकिन health committee में भी विशय जो है वो बहस में नहीं आया वहाँ के विशय उनकी priorities अलग हैं मैं हर दिन देख रहा हूँ social media पर ऐसे से visual आ रहे हैं कि लोग gym में workout कर रहे हैं एक बारगी गिर रहे हैं मेरट में एक बच्चे अपने दोस्तों के साथ जा रहा है 16 साल का गिर के दम तोड़ दे रहा है मैं चाहता हूँ कि सरकार इस बात के लिए committee गठित करे स्वास्तमंत्रा ले और इस बात की जाच करे लोगों में डर का महावल है लोग इसे वैक्सीन का साइड इफेक्ट मान रहे है कोई कह रहा है कि यह कोविट का साइड इफेक्ट है तो आखिर है क्या इतने छोटे बच्चों में इतनी बड़ी रेशियो में जिस तरह से हार्ड अटेक की घटनाएं आ रही है special mention लगाने के बाद देश भर से लोगों के मुझे फोन आ रहे है यह वो घटनाएं है जो वीडियो में रिकॉर्ड हो गई लेकिन हर हार्ड अटेक की मृत्यू जो है वो इस तरह की वो वीडियो में तो रिकॉर्ड नहीं हो पार है और किस चीज की वज़ा से यह मौत हो रही है इस पर जांच जरूर करवाएगे आगे क्या आप फिर मुद्ध उठाएंगे मैं बिल्कुल मैं लगातार यह देश का इस वक्त मैं यह मानता हूँ मैं इस पर सियासत नहीं कर रहा हूँ मैं चाहता हूँ कि असल में कारण क्या है इसकी जांच हो ताकि आने वाले दिनों में जिन्दगियां बचाई जा सके सरकार कहीं से भी संजीदा नहीं दिख रही है इतनी कोशिशों के बाद एक दिन बड़ी मुश्किल से स्पेशल मेंशन लगा मैं फिर से चाहता हूँ कि इस पर सदन पर चर्चा और स्वास्त मंत्री आके इस पर जवाब दे तो ये थे इमरान परताब गरीजी हमसे बात करते हुए स्प्रेभारद वाच आज तक दिल्दी